Hello and welcome to the channel natural yoga physio pharmacy. Friends, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे पौधे के बारे में जिसके प्रयोग से स्मरण शक्ति बढ़ जाती है और मानसिक रोग दूर हो जाते हैं और जिसे मेमोरी बूस्टर प्लांट भी कहा जाता है। तो आइए हम देखते हैं कि यह कौन सा पौधा है, इसकी पहचान कैसे करें, साथ ही इसे कौन से रोग में किस तरह प्रयोग में लाया जाता है और सावधानियां क्या-क्या हैं। तो आइए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, हम बात कर रहे हैं shankhpuspi यानी कि aprajita के पौधे के बारे में, जिसे शंखिनी, काम्बू मालिनी, समक पुष्पी, sadaphooli और सनक फूली आदि नामों से भी जाना जाता है। shankhpuspi के फूल शंख की तरह घुमावदार होते हैं, इसीलिए इसे shankhpuspi नाम दिया गया है। यह तनाव, अनिद्रा, मानसिक थकान, चिंता, अवसाद को दूर करने में और मानसिक एकाग्रता को बढ़ाने में उपयोगी पाया गया है। shankhpuspi का बोटानिकल नेम कन्वोल्वुलस प्लूरिकॉलिस होता है, जिसे इंग्लिश में मॉर्निंग ग्लोरी या स्पीड व्हील के नाम से भी जाना जाता है। इसके अलावा इसे शंखाहुल, शंख, क्षीर पुष्पी, मंगला कुसुमा, शंका पुष्पी, सोवल, शंकाली आदि नामों से भी जाना जाता है। shankhpuspi का पौधा लच्छेदार बेल वाले होते हैं और इसको लगाने पर यह पेड़ों के सहारे या दूसरे बेल के सहारे पूरे फैल जाते हैं। आमतौर पर shankhpuspi के पौधे के पंचांग यानी कि पत्तियां, तना, फूल, फल और जड़ें प्रयोग में लाए जाते हैं। विद्वानों का कहना है कि shankhpuspi में कई तरह के गुण पाए जाते हैं जो मस्तिष्क की गतिविधियों को शांत कर उसे कुशल बनाते हैं। विद्वानों के अनुसार यह पौधा स्मृति और बुद्धि को बेहतर बनाने में उपयोगी होता है। इसके साथ ही इसका प्रयोग सर्दी, खांसी, पेट की उत्तेजना, जलन, त्वचा के रोग और सूजन को कम करने के साथ-साथ हृदय को भी पुष्ट बनाता है। shankhpuspi में कई तरह के केमिकल मौजूद होते हैं, जिसमें एल्कलॉइड जैसे कि शंखपुष्पीन, कॉन्वोलोडीन, कॉन्वोल्विन, कॉन्वोलामाइन, कॉन्फोलिन आदि। इसके अलावा इसमें volatile oil, fatty acids, fatty alcohol, hydrocarbon, palmitic acid और लिनोलिनिक एसिड पाया जाता है। इसके साथ ही flavonoid, steroid, D glucose, maltose, sucrose, starch आदि भी पाए जाते हैं। shankhpuspi के पौधे में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स और फ्लेवेनॉइड ब्रेन के मेमोरी कैपेसिटी को बढ़ाते हैं, इसीलिए इसे ब्रेन टॉनिक भी कहा जाता है। इस पौधे में मौजूद न्यूरोप्रोटेक्टिव एलिमेंट ब्रेन को शांत करते हैं, जिससे फोकस करने में और कंसंट्रेशन करने में हेल्प मिलता है। इसके साथ ही shankhpuspi के पौधे में anti stress, anxiolytic, anti depressant, anti convulsant और सीडेटिव प्रॉपर्टीज भी होती है। आयुर्वेद के अनुसार shankhpuspi त्रिदोष नाशक होता है। यह वात, पित्त और कफ तीनों को शांत करता है।
आमतौर पर shankhpuspi की दो प्रजातियां आसानी से देखने को मिल जाती है, जिसमें से एक पौधे के ऊपर सफ़ेद फूल आते हैं तथा दूसरे के ऊपर गुलाबी रंग के फूल आते हैं, जिसमें से गुलाबी रंग की फूल वाली प्रजाति बहुत ही अच्छी होती है। shankhpuspi में एंटीऑक्सीडेंट की बहुत ही अच्छी मात्रा होने के कारण यह हृदय रोगों को दूर करने में मददगार होता है। साथ ही यह हृदय की मांसपेशियों को मजबूत बनाकर ब्लड वेसल्स में लिपिड के फॉर्मेशन को कम करता है, जिससे ब्लॉकेज और हार्ट अटैक का खतरा कम हो जाता है। इसके साथ ही इसके प्रयोग से पाचन तंत्र में पाचक रसों का सेक्रेशन बढ़ जाता है, जिससे पाचन में भी सहायता मिलती है। साथ ही यह पेट की गड़बड़ियों, पेट दर्द, अल्सरेटिव कोलाइटिस को दूर कर भूख को बढ़ाने में मददगार होता है। shankhpuspi का बीज तो त्वचा रोगों में रामबाण साबित होता है। इसके बीज को पीसकर त्वचा पर प्रयोग करने से कई तरह के त्वचा से जुड़े हुए रोग ठीक हो जाते हैं। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट सोराइसिस, एक्जिमा, मुहासे से होने वाली खुजली को दूर करता है। इसके साथ ही झुर्रियाँ, महीन रेखाएं और काले धब्बे को भी दूर करता है। अत्यधिक स्ट्रेस, तनाव, चिंता, सिर दर्द, चिड़चिड़ाहट होने पर इसके तेल से मालिश करने से बड़ा ही राहत मिलता है। shankhpuspi में एंटीबैक्टीरियल गुण भी होते हैं, जिससे बैक्टीरिया से लड़ने और घावों को भरने में मदद मिलता है। shankhpuspi के पौधे में मौजूद कुछ तत्व हाई ब्लड प्रेशर और अथेरोस्क्लेरोसिस जैसे कंडीशन से बचाते हैं। अब प्रयोग विधि की अगर हम बात करें तो shankhpuspi के 200 ग्राम पंचांग को लेकर उसमें 50 ग्राम ब्राह्मी का पाउडर मिला लें। फिर उसमें 500 ग्राम चीनी और 5 ग्राम नींबू के रस को मिलाकर उसमें पानी डालकर सिरप की तरह बना लें। फिर इसको दिन में दो से तीन बार दो दो चम्मच प्रयोग करें। इसके अलावा अगर आप चाहें तो shankhpuspi के दो तीन ताज़े फूल को तोड़कर उसे एक गिलास पानी में डाल दीजिए और फिर 10 मिनट बाद उस पानी को पी ले। इसमें चाहें तो आप दो तीन फूल को पीसकर उसके रस का भी प्रयोग कर सकते हैं। इसके साथ ही त्वचा रोगों में इसके बीज को पीसकर प्रयोग में लाया जाता है। साथ ही इसके बीज को पीसकर गोली की तरह बनाकर गुनगुने पानी से भी लिया जा सकता है। आप चाहें तो इसे दूध से भी ले सकते हैं। इसके अलावा इसके पंचांग को दूध में डालकर भोजन करने के बाद प्रयोग किया जा सकता है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइए। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। साथ ही दोस्तों के साथ शेयर करिए।